नमस्ते आदाब सत्यकाल दोस्तों सचिन कुमार कैन नाम है मेरा और एक बार फिर आपके समक्ष आपके मद्ध है उपस्तित हूँ एक बड़े ही कमाल के फनकार के साथ में बड़े ही कमाल के फनकार हैं अपनी लेखनी के माध्यम से बड़े ही संदर संदर रचनाएं लिखते मैं बात कर रहा हूँ अंकित कुमार निगम मेरट की धर्ती से तालुक रखते हैं और आज स्टुडियो में हमारे साथ में मौदूस्ग हैं आपको कुछ रचनाय सनाने के लिए मैं अंकित कुमार निगम से आग्रह करना चाहूंगा कि वो आपके बीच में आए और अपनी उनकी जो मूल रचनाएं हैं उनसे आप सभी को रूब रूब करने की कारे करें अबहर व्यक्त करता हूं और आपने इस बहतरी निमंच पर मुझे बुला करके जो एक आउसर प्रदान क्या है उसके लिए बार बार आपका तहे दिल से अभिननन करता हूं और आप सबके समक्स कुछ रचनाओं के साथ कुछ सायरी के साथ आज उपस्तित हूं और कोसिस करूँगा के जो भी मेरे पास है उसको आपके द्वारा आपके पास तक पहुँचाने की कोसिस करूँगा थीक है सर तो पहली रचनाओं पहला सेर है आप सबके समक्स सबके बीच में रखता हूं कि उसकी आँखों में दरिया तो नहीं मगर पानी लगता है कि उसकी आँखों में दरिया तो नहीं मगर पानी लगता है उसका नजरे मिला कर चुराना भी बेमानी लगता है और कल मैंने उसके हसते हुए चेहरे के जलवे देखे कल मैंने उसके हसते हुए चेहरे के जलवे देखे सच है या दिखावा है सच है या दिखावा है मगर आसिक खांदानी लगता है मगर आसिक खांदानी लगता है और मत पूछ वो राज दफन रहने दो कि मत पूछ वो राज दफन रहने दो और खपा है वो मुझसे खपा रहने दो वो खरीदार महबत का कीमत बताता फिरता है कि मत पूछ वो राज दफन रहने दो खपा है वो मुझे खपा रहने दो वो खरीदार महबत का कीमत बताता फिरता है उससे कह दो कि मैं फकीर हूँ मुझे फकीर रहने दो उससे कह दो कि मैं फकीर हूँ मुझे फकीर रहने दो और मैं अभी तक वही जाम लिए बैठा हूँ कि सर ओ, मैं अभी तक वही जाम लिए बैठा हूँ और हसरत दिल में तमाम लिए बैठा हूँ तू बता क्या कीमत है तेरी महबत के सराफे में तू बता क्या कीमत है तेरी महबत के सराफे में मैं अभी तक वही जाम लिए बैठा हूँ और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए एक और नया सेर आपके सामने में रखना चाहूँगा के मैं तेरे सहर की चलती वो हवा छोड़ाया हूँ और सिखती है रोटी सियासत की जिस तवे पर जलता तवा छोड़ाया हूँ कभी गोर तो क्या होता कि उस लिफापे में क्या है कि हर सवाल जवाब जलता हुआ छोड़ाया हूँ